Welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। JPSC PT GS paper 1 के क्लास में स्वागत है, जहां पे हम लोग इंडियन हिस्ट्री को कवर कर रहे हैं अभी, और इंडियन हिस्ट्री को और एक नए तरीके से कवर करें कि शॉर्ट टाइम में आपका प्रिपरेशन हो सके। और शॉर्ट टाइम में प्रिपरेशन का सबसे अच्छा तरीका है previous year question, previous year question, और आप उसको कर सकते हैं जो ऑब्जेक्टिव बन, क्वेश्चन बनते हैं, क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में आप प्रिपरेशन करें। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उनको आप ही आप देखें अभी, क्योंकि आपके पास समय कम है। तो इसी स्टाइल में चल रहा है क्लासेस। और आज हम लोग टोटल 121 से लेकर आपका 160 तक, टोटल 160 वन लाइनर को सॉल्व कर चुके होंगे आज के क्लासेस के बाद। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले ऑनलाइनर प्रश्न पे। मिन्हाज सिराज किसके दरबारी कवि थे? मिन्हाज सिराज किसके दरबारी कवि थे? किसके दरबार में रहते थे? ये रहते थे नासिरुद्दीन महमूद के दरबार में। नासिरुद्दीन महमूद के दरबार में रहते थे मिन्हाज सिराज। अगला है, नासिरुद्दीन महमूद के शासनकाल में बलबन को मलिक नायब के पद से हटाने वाला भारतीय मुसलमान कौन था? जैसा आप जान रहे होंगे कि नासिरुद्दीन महमूद के काल में बलबन की तूती बोलती थी, कह सकते हैं बलबन बहुत पावरफुल हो चुका था और कर, कह सकते सत्ता की चाबी मुख्य रूप से उसी के पास ही था और नासिरुद्दीन महमूद बस एक कठपुतली शासक थे। तो नासिरुद्दीन महमूद के शासनकाल में बलबन मलिक नायब के पद पर था, लेकिन एक भारतीय मुसलमान ने उसे उस पद से हटवा दिया। किसने हटवाया? तो इमाम उद्दीन रहियान, इमाम उद्दीन रिहान, इमाम उद्दीन रिहान ने उसे हटवाया था। अगला है, गांवों के बलहार कौन थे? यानी मध्यकालीन एक शब्द है बलहार, तो बलहार शब्द से क्या समझते हैं आप? गांवों के बलहार मतलब मजदूर, मजदूरों को बलहार कहा जाता था। अगला है, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा दोआब में भू राजस्व बढ़ा देने के कारण हुए किसानों के विद्रोह का विस्तृत परंतु पक्षपातपूर्ण विवरण किसने दिया है? दोआब में कर को बढ़ा दिया था, जिसके कारण किसानों ने विद्रोह किया मोहम्मद बिन तुगलक के काल में, लेकिन इसका वर्णन तो किया है लेकिन पक्षपातपूर्ण वर्णन किया है। किसने किया है? तो जियाउद्दीन बर्नी ने। जियाउद्दीन बर्नी ने इसका पक्षपातपूर्ण वर्णन किया है। जो शक्ति सामूहिक सुन्नी लोगों में होती थी उसे क्या कहते थे? जो शक्ति सामूहिक सुन्नी लोगों में होती थी उसे क्या कहते थे? मिल्लत। मिल्लत एक समूह का नाम था। सामूहिक रूप से जो मुस्लिम लोग, मुस्लिम में जो सुन्नी लोग होते वो करते थे सामूहिक रूप से किसी कार्य को, उसको उसको मिल्लत बोलते थे। तो सामूहिक सुन्नी लोगों में होती थी उसे क्या कहते थे? जो शक्ति सामूहिक सुन्नी लोगों में होते थे उसे मिल्लत कहते थे, है ना। मिल्लत की शक्ति से ये चीज़ हमने हासिल किया, मतलब सामूहिक शक्ति से ये कहते थे। मंगोलों ने सबसे पहले किसके समय में आक्रमण किया? मंगोलों ने इल्तुतमिश के समय सबसे पहले आक्रमण किया। हालांकि आक्रमण नहीं उसको बोल सकते हैं, इंडिया पे आए थे वो जलालुद्दीन मंगबर्नी का पीछा करने, कोई युद्ध वगैरह नहीं हुआ था, और उसी के समय वो इंडिया पे आए थे इल्तुतमिश के समय में। बलबन के राज दरबार में कौन से तरीके अपनाए?
बलबन ने राज दरबार में कौन से तरीके अपनाए? ईरानी तरीके अपनाए, जिसमें प्रमुख था क्या? सिजदा, सिजदा और पाबोस। सिजदा हो गया, पाबोस हो गया, ये सभी ईरानी तरीके थे जिसको उन्होंने दरबार में अपनाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। यह किसका कथन है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी बदलते समय लंगड़े और अंधे को भी दौलताबाद घसीटा? यह किसका कथन है कि जब उन्हें राजधानी बदला था, राजधानी को उन्होंने दिल्ली से ले जाकर कहाँ ले गया था? दौलताबाद। देवगिरी का नाम बदलकर दौलताबाद रखा और वहीं राजधानी शिफ्ट किया। शिफ्ट किया तो सारे चीज़ों को वो दिल्ली से दौलताबाद ले गए। उसमें कहा जाता है कि जो नंगड़े और अंधे लोग थे उसे भी घसीट घसीट कर वहाँ पर ले जाया गया, नई राजधानी में शिफ्ट कराया गया। तो ऐसा वर्णन किया है, किसने किया है? इब्न बतूता ने। अगला है मोहम्मद तुगलक कहाँ का था? मोहम्मद तुगलक कहाँ का था? मीन्स ये आपसे पूछा जा रहा है जो सल्तनत के शासक थे, जो दिल्ली सल्तनत के मुस्लिम शासक, ये मूल रूप से कहाँ के थे? तो तुर्की, तुर्क शासक थे सभी। तो मोहम्मद तुगलक पूछे या किसी दूसरे शासक के बारे में पूछे, कोई भी सल्तनत के शासक पूछे तो उन सब का कहाँ होगा? तुर्की। लोदी का नहीं होगा, लोदी से पहले वाले सबका तुर्की। लोदी तो अफगान के थे, है ना। अगला है देखिए लोदी सुल्तान आ गया। लोदी सुल्तान कहाँ के थे? लोदी सुल्तान आपका अफगान के थे। ये प्रथम अफगान सत्ता भारत में जो स्थापित हुई लोदियों ने ही की। बाद में द्वितीय अफगान की स्थापना शेरशाह सूरी ने की थी। तो आपका अगर लोदी पूछा जाए कहाँ से थे लोदी शासक, तो ये अफगान से। और लोदी के पहले जितने चार वंश हुए वो सभी तुर्क से, तुर्की से। हक ए सर्ब क्या था? हक ए सर्ब ये सिंचाई कर था, जिसे किसने लगाया था? फिरोज तुगलक ने। फिरोज तुगलक ने सिंचाई कर लगाया था, जिसका नाम था हक ए शर्ब। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला तुर्क शासक कौन था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के चलाए? पहला तुर्क शासक कौन जिसने शुद्ध अरबी सिक्के चलाए? इल्तुतमिश। पहला तुर्क शासक कौन था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के चलाए? वो थे इल्तुतमिश। अगला है अराघट क्या था? अराघट पानी ऊपर उठाने का तरीका, जो कुआं में जिसको हम लोग जनरल लैंग्वेज में घड़घड़ी बोलते हैं, उसी को मध्यकालीन समय में अराघट कहा जाता था। इससे कुआं से पानी को ऊपर उठाया जाता था, अराघट। सिंचाई के लिए इसका उपयोग किया जाता था। अगला, फिरोज तुगलक के समय रजब वाह तथा उलुग खां क्या थे? रजब वाह तथा उलुग खान क्या थे? उलुग खान हालांकि नाम भी था, लेकिन उन्हें इस पर एक नहर बनाया था ना, यमुना से निकाले गए नहरों का भी नाम उन्होंने ये दिया था। यमुना से निकाले नहर का नाम था एक का रजब वाह और दूसरे का उलुग खान। बरीद कौन थे? यहाँ पे आपका दीर्घ ही हो जाएगा। बरीद कौन थे? तो बरीद गुप्तचरों को बरीद कहा जाता था। मध्यकालीन भारत में गुप्तचरों को क्या बोलते थे? बरीद।
इल्तुतमिश ने सिक्कों पर किसका नाम अंकित कराया? इल्तुतमिश ने सिक्कों पर खलीफा का नाम अंकित कराया था। वायक कौन थे? वायक किसे बोलते थे? जो पैदल सैनिक होते थे उसी को वायक कहते थे। चराई किस चीज पर लगता था? चराई लगता था पशुओं पर। वो कौन पशु? दुधारू पशुओं पर चराई कर किसने लगाया था? अलाउद्दीन ने। ये कर जो लगाया था अलाउद्दीन ने लगाया था। गृह कर और चराई कर अलाउद्दीन ने लगाया था और ये दुधारू पशुओं पर लगाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। तैमूर द्वारा दिल्ली पर अधिकार कर लेने पर कौन तुगलक दिल्ली छोड़कर भाग गया था? तैमूर ने जब तेरह सौ अंठानवे में आक्रमण किया थर्टीन नाइन्टी एट में, तो उसमें शासक कौन थे? नासिरुद्दीन महमूद थे। तो ये क्या कहते, दिल्ली छोड़कर ये भाग गए थे नासिरुद्दीन महमूद। अगला है, सल्तनत काल में शाही पत्र व्यवहार किस मंत्री का कार्य था? शाही पत्र व्यवहार जो राजकीय पत्र व्यवहार होता था, एक्सचेंज होता था, उसको देख रेख करते दीवान इंसा, दीवान इंसा का काम था ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने साम्राज्य को दारुल इस्लाम का भाग समझने वाला प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? अपने साम्राज्य को दारुल इस्लाम का भाग समझने वाला प्रथम मुस्लिम शासक इल्तुतमिश था। और उसने कहा भी था कि भारत में जिस प्रकार कह सकते हैं मुस्लिमों की कम आबादी है, हिंदुओं की बहुत ज़्यादा आबादी है, इसके कारण हम लोग इस दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम नहीं बना पाएंगे। दारुल हर्ब मतलब हिंदुओं, हिंदुओं को हम लोग मुसलमान नहीं बना पाएंगे, सभी हिंदुओं को। तो वो इल्तुतमिश का कथन भी है, इसको भी याद रखिएगा। किस शासक ने कहा कि हम लोग दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम इंडिया में, भारत में नहीं बना पाएंगे, इल्तुतमिश का कथन था। फिरोज तुगलक की कौन सी नीति तुगलक साम्राज्य के लिए सर्वाधिक घातक सिद्ध हुई? सर्वाधिक घातक सिद्ध हुई फिरोज तुगलक की कौन सी नीति जिसके कारण तुगलक साम्राज्य का पतन हुआ? तो वो थी जागीर प्रथा की पुनः स्थापना। नगद वेतन की प्रथा पहले तो उसे मिटा दिया, फिर से इन्होंने जागीर बांटना शुरू कर दिया, जिसके कारण साजिश और कलह काफ़ी बड़ा, अच्छी अच्छी जागीर लेने के चक्कर में दरबार में काफ़ी षड्यंत्र होने लगे और यही एक तरह से साम्राज्य के पतन का कारण बना, जागीर प्रथा की पुनः स्थापना। फिरोज तुगलक ने सर्वाधिक दोषपूर्ण किस सैनिक व्यवस्था का प्रचलन किया? सर्वाधिक जो दोषपूर्ण उसकी सैनिक व्यवस्था थी जिसके कारण चरमरा गई सैन्य व्यवस्था दिल्ली सल्तनत की, वो था सेना में वंशानुगत प्रथा प्रारंभ कर दी गई थी। जी हाँ, अगर आप शासक है तो आपका बेटा आप भी सैनिक बने, अगर आप सैनिक आपका बेटा सैनिक, चाहे उसमें योग्यता हो या नहीं हो। और कुछ होता था कि बिल्कुल बूढ़े हो जाते थे फिर भी उसे रिटायरमेंट नहीं दिया जाता था, वो सेना में रहते ही थे, बस कह सकते हैं सिर्फ ड्यूटी पूरा करते थे, वंशानुगत कर दिया था। क्योंकि सैन्य ही मैं कह सकते हैं सत्ता की कह सकते हैं जो सबसे बड़ा हथियार था सत्ता स्थापित करने, वो सैन्य तंत्र ही था। और जब सैन्य तंत्र ही वंशानुगत प्रथा के कारण कमजोर हो गई तो इनका पतन तो होना ही था। तो वंशानुगत जो सैन्य व्यवस्था कर दिया ये सबसे ज़्यादा दोषपूर्ण व्यवस्था था, क्योंकि इससे अच्छे सैनिक नहीं मिले ना। अब किसी का बेटा अंधा है, लंगड़ा है, या तो उसमें सैन्य गुण नहीं है, कमज़ोर है, उसे भी सेना में भर्ती कर लिया था, तो वंशानुगत हो गया था।
अगला है, किसके शासनकाल में इब्न बतूता ने एक बहुत बड़ा समारोह कहा? किसके शासनकाल को इब्न बतूता ने एक बहुत बड़ा समारोह कहा? शासन को समारोह के रूप में उन्होंने वर्णन किया है, तो केकुबाद। बिल्कुल ये सब निकम्मे शासक थे, कुछ ही कम समय के लिए रहे। जब बलबन की मृत्यु हो जाती है उसके बाद ये बस कुछ महीनों के लिए रहे थे, इसीलिए इसके इसको कह सकते इस पर व्यंग्य करते हुए इब्न बतूता ने इसका जो शासनकाल था उसका एक बहुत बड़ा समारोह का। किसने कहा था हनोज दिल्ली दूर था, यानी दिल्ली अभी दूर है? निजामुद्दीन औलिया ने कहा था। किसको कहा था? गयासुद्दीन तुगलक को कहा था। गयासुद्दीन तुगलक, क्योंकि उसकी गयासुद्दीन तुगलक से नहीं बनती थी। गयासुद्दीन तुगलक और इनमें बहुत ज़्यादा कह सकते छत्तीस का आंकड़ा था, तो उसी को कहा था हनोज दिल्ली दूर रास्ता, दिल्ली अभी दूर है। और आज भी ये स्टेटमेंट देखिए काफ़ी फेमस है। किसी अगर कोई व्यक्ति कोई कार्य नहीं कर पाता है या उसका चिढ़ाना हो तो लोग बोलते हैं अभी दिल्ली दूर है ना, अभी समय लगेगा आपका ये सब सोचने में। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सराय ए आदिल का संबंध किससे था? सराय ए आदिल एक मार्केट था जहाँ पे कपड़ा, चीनी आदि विक्रय हेतु बाजार वहाँ मिलता था। कपड़ा, चीनी आदि वहाँ मिलता था, उसी को सराय ए आदिल कहते थे। किस शासक ने वारंगल के प्रताप रुद्रदेव से कोहिनूर हीरा प्राप्त किया? वारंगल के शासक प्रताप रुद्रदेव से कोहिनूर का हीरा किसने प्राप्त किया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी ने खुद जाकर नहीं प्राप्त किया, बल्कि उसे गिफ्ट किसने किया? मलिक काफूर। मलिक काफूर ने उसे गिफ्ट किया था। मलिक काफूर, अगर ऑप्शन में अलाउद्दीन नहीं रहेगा तो वहां पे क्या रहेगा? मलिक काफूर। वारंगल के शासक प्रताप रुद्रदेव से कोहिनूर हीरा मलिक काफूर ने प्राप्त किया, उसे उन्होंने अपने शासक अलाउद्दीन खिलजी को गिफ्ट किया। चलिए आगे बढ़ते हैं। मार्को पोलो नामक इटालियन यात्री कब आया? मार्को पोलो नामक इटालियन यात्री भारत कब आया? तो ये आया था आपका बारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। बारह सौ अट्ठासी ईस्वी में ये कह सकते हैं केकुबाद के काल में आया था। आगे बढ़ते हैं। इल्तुतमिश का चांदी का सिक्का, इल्तुतमिश ने चांदी का सिक्का जारी किया, कितने ग्रेन का होता था? ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है और जेपीएससी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। ये ये जेपीएससी में आया हुआ प्रश्न है। इल्तुतमिश का चांदी का सिक्का कितने ग्रेन का आता था? तो एक सौ पचहत्तर ग्रेन का होता, वन सेवेंटी फाइव ग्रेन। अगला है, शुद्ध अरबी सिक्के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम जारी किए? शुद्ध अरबी है ना, तांबे के, शुद्ध तांबे के अरबी सिक्के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम जारी किए ना? शुद्ध तांबे के अरबी सिक्के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम जारी किया? वो थे इल्तुतमिश। आगे बढ़ते हैं। दिल्ली के किस सुल्तान ने एक रोजगार विभाग, रोजगार विभाग, दिल्ली के किस सुल्तान ने एक रोजगार रोजगार विभाग और धर्मार्थ विभाग तथा धर्मार्थ अस्पताल का निर्माण करवाया था। क्या क्या किया? रोजगार विभाग बनाया, धर्मार्थ विभाग बनाया और धर्मार्थ अस्पताल बनाया। किसने? तो फिरोज तुगलक ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहली बार दाग एवं चेहरा प्रणाली किसने आरंभ किया? यहाँ पे आपको चेहरा सिर्फ लिखा हुआ, लेकिन दाग भी आप उसमें कर दें। चेहरा एवं दाग प्रणाली किसने आरंभ किया पहली बार? तो अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सैनिकों के लिए चेहरा एवं दाग प्रणाली आरंभ किया अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला है, अलाउद्दीन के उपायों में कौन सा वर्ग प्रभावित हुआ? अलाउद्दीन जो उपाय किया कि सारे कह सकते हैं कि सत्ता की चाबी अपने हाथ में रखें, आर्थिक क्षेत्र को से भी जो भी राजस्व आते हैं सभी को अपने नियंत्रण में रखें, इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ मुकदम और व्यापारी। खुद मुकदम चौधरी जो स्थानीय कह सकते हैं कि एक तरह से छोटे मोटे मध्यस्थ वर्ग से किसानों और शासकों के बीच में जो टैक्स को वसूल करके लाते थे, तो उनसे प्रभावित हुए, क्योंकि उनके अधिकारों को छीन लिया गया है ना, उनके अधिकारों को छीन लिया गया, उन्हें जो कह सकते हैं विशेष रियायत मिली थी वो सभी रियायत खत्म कर दिए गए। अगला है, दिल्ली के सुल्तानों का सही क्रम क्या है? मतलब दिल्ली में जो वंश स्थापित हुआ सबसे पहले कौन हुआ? गुलाम वंश एक नंबर पे है ना, 1206 से 1290। उसके बाद खिलजी वंश 1290 से 1320, तुगलक वंश 1320 से 1414, सैयद वंश 1414 से 1451 और लोधी वंश 1451 से 1526 तक। यानी ये क्रम बिल्कुल सही है, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोधी वंश। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद तुगलक ढाई वर्षों तक शबार गादवारी शिविर में रहा, यह किस नदी के तट पर स्थित था? मोहम्मद तुगलक ढाई वर्षों तक शबार गादवारी शिविर में रहा था, यह किस नदी के तट पर स्थित था? गंगा नदी के तट पर स्थित था। इतिहास की गाथाओं में खिलजी सुल्तानों, विशेषकर अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व क्या है? अभूतपूर्व विजयों की अनवरत श्रृंखला। अलाउद्दीन खिलजी ने कह सकते हैं विजयों की जो श्रृंखला स्थापित की वही उसके शासनकाल के महत्वपूर्ण विशेषता, वही उससे महान बनाता है। उसने लगातार सफलता पाई। अगला है, बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया पाइबोस क्या था? पाइबोस पैरों को चूमने की प्रथा है ना। अब सुल्तान खड़े हैं तो उसके सामने झुककर उसके पैरों पाँव को चूमना, वही था पाइबोस। और एक होता था सिजदा, सिजदा मतलब घुटने के बल झुककर अभिवादन करना, सिजदा। तो पाइबोस पाँव को चूमना और सिजदा हो गया घुटने पर बैठकर नतमस्तक होना सुल्तान के सामने। जब अलाउद्दीन ने रणथंभौर पर आक्रमण किया तो वहां का राजा कौन था?
अलाउद्दीन ने रणथंभौर अभियान जो किया था उसमें वहाँ का शासक थे हमीर देव, वहाँ के शासक थे हमीर देव। चलिए आगे बढ़ते हैं। दक्षिण में पहला मुस्लिम आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ? दक्षिण में जो पहला मुस्लिम आक्रमण हुआ वो था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में पहला मुस्लिम आक्रमण हुआ था दक्षिण भारत में। इससे पहले के शासक दक्षिण भारत को नहीं टच करते, दक्षिण भारत पर उनका ध्यान नहीं जाता था, लेकिन अलाउद्दीन ने ध्यान दिया और दक्षिण भारत पर अपना नियंत्रण स्थापित किया। हालांकि उन्होंने पूर्ण रूप से उसे जीत कर दिल्ली सल्तनत में नहीं मिलाया, बस उससे वो राजस्व वसूलते थे। राजस्व वसूल के फिर वहाँ के सत्ता वहाँ के शासक को के नियंत्रण में रहने देते थे। किस सुल्तान ने मोरक्को के यात्री इब्न बतूता को दिल्ली का काजी बनाया? दिल्ली का काजी इब्न बतूता को बनाया था किसने? मोहम्मद तुगलक ने। इब्न बतूता को दिल्ली का काजी किसने बनाया? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने। साथियों आज के वन लाइनर भी इतना ही। हम लोग 160 वन लाइनर को कर चुके हैं। ऐसे ही वन लाइनर और प्रीवियस ईयर के माध्यम से पूरे सिलेबस को हम लोग कवर कर लेंगे। इससे कम समय में हमारी तैयारी ज़्यादा अच्छी होगी। अगर आपका एग्जाम 17 मार्च को नहीं हुआ तो फिर से एक नए लेयर के साथ आप क्लासेस को स्टार्ट करेंगे, जहाँ पे लेक्चर्स भी होगा और आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ क्लासेस कराई जाएगी। अभी फ़िलहाल कम समय में उसके लिए बेस्ट प्रिपरेशन का तरीका यही है कि हम प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग वन लाइनर बनाएं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट करें, उसको करें, क्योंकि अभी आप पूरे डिटेल्स में पढ़ेंगे तो पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। Thank you, thank you very very much for watching this video और connecting with exam fighter number. आप भी चाहते हैं GS paper 1 की कंप्लीट तैयारी करें, पेपर 2 की कंप्लीट तैयारी करें, तो हमारे साथ जुड़कर तैयारी कर सकते हैं। Every day seven A M, every day seven A M को GS paper 1 की क्लासेस चल रही है और एट ए एम को आपको GS paper 2 की क्लासेस चल रही है और एवरी संडे को आपको करंट अफेयर्स दोनों ही पेपर के लिए अलग-अलग सेपरेट करंट अफेयर्स मिल जाएगा। इसके लिए आपको हमारे साथ जुड़ना होगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल बटन को क्लिक कर लेना और सारे क्लासेस का लाभ ले सकते हैं without any fee. Thank you, thank you very very much.